हलो फ्रेंट्स वेल्कम टू कूनम स्मार्ट की चैन आज हम लोग एक नए अंदाज में बनाने जा रहे हैं खूबसूरत रोजनमक पारे अगर आप एक ही तरह के नमक पारे खाखा कर बोर हो चुके हैं तो आप इस खूबसूरत और क्रिस्पी रोजनमक पारे को बनाईए इस से बनाना बहुत ही असान है बस आप मेरे बताया नुसर बनाईए तो चलिए बनाना सुरू करते हैं इस खूबसूरत रोजनमक पारे को बनाने के लिए हमने लिया है चार कटोरी मैदा अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चोथाई चमच कोलाउंजी एक छोटा चोथाई चमच अजवाईन नमक हम अपने स्वादन साथ डालेंगे अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं अब हम इसमें डालेंगे आधा कटोरी तेल अब हम इसे अच्छी तरह से मसल मसल कर मिला लेते हैं जब यह पूरी तरह से मिल जाए तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका मेडियम सॉफ्ट डो तयार करेंगे बीच बीच में आवज सकता अनुसार थोड़ा थोड़ा पानी डाल सकते हैं तो लीजिए हमारा डो तयार है आप इसका सॉफ्टनेस देख सकते हैं अब हम इसे ढग कर 20 मेट के लिए रेश्ट करने छोड़ देंगे 20 मेट हो चुके हैं अब हम इसे और अच्छी तरह से मिला लेते हैं देखिए यह हमारा डो अच्छी तरह से मेडियम सॉफ्ट हो गया है अब हम इसका बराबर बराबर चार बॉल तयार कर लेते हैं अब हम एक बॉल को लेंगे और इसे हम अच्छी तरह से बड़े आकार में बेल लेते हैं अब हम एक छोटी कटोरी लेंगे इस छोटी कटोरी से हम इसे काट लेते हैं इस बचे हुए टुपड़े को हम निकाल लेते हैं इसे हम लोग बाद में इस्तमाल कर सकते हैं अब इसे हम एक प्लेट में रख लेते हैं इसी तरह से हम बाकी छोटी पूरियां भी काट लेंगे अब हम एक छोटी पूरी लेते हैं इसमें हम लोग आगे की तरफ थोड़ा पानी लगा लेते हैं फिर दूसरी चोटी पूरी को इसके उपर रख देंगे, फिर इसमें भी पानी लगा कर तीसरी पूरी रख देंगे, इसके उपर भी आगे पानी लगा कर चोथी पूरी रखेंगे, इसी तरह से हम बाकी चोटी पूरीों को भी रख लेंगे, दो रोज नमक पारे बनाने में ह अब एकम से कम साथ चोटे हाकार की पूरियां लगती हैं अब ये साथ वा चोटी पूरी के ऊपर पानी लगा कर हम इसे धीरे-धीरे रोल करेंगे देखिए इस तरह से हम इसे धीरे-धीरे रोल करेंगे आप इसे दोड़ों तरब से देख सकते हैं देखिए अब हम इसे तेज चाकु से इसे बीच में से काट लेंगे अब हम इसे साथ धानी से इसे फैलाते हुए इसकी पंखुरिया बना लेते हैं बिल्कुल अच्छी तरह से हम इसे रोज का से देखिए देखिए ये रोज का से ले चुकी है इसी तरह से हम दूसरा रोज भी बना लेते हैं बिल्कुल साथ धानी से इसे फैलाएंगे देखिए ये रोज भी तयार है इसी तरह से हम बाकी सभी छोटी पूरियों को रोज सिर्फ में तयार कर लेंगे अब हमें कड़ाई में तलने के लिए लेंगे तेल तेल जब गर्म हो जाए तब इसमें हम रोज लमक पारे को एक एक करके डाल देंगे और इसे हम धीमी आज पर हलका ब्राउन होने तक तलेंगे इसे हम बीच बीच में साब्धाने से चलाते रहेंगे ध्यान रहें कि इसका से बिगड़ना नहीं चाहिए अब यह रोज नमक पारे हलका ब्राउन हो गया है और अच्छी तरह से तलकर तयार है अब हम इसे निकाल लेते हैं तो लीजिए हमारा खुबसूरत रोज नमक पारे बनके तयार है तो फ्रेंड्स देखना आपने ये खुबसूरत नमक पारे को बनाना कितना असान है तो आप एक नए अंदाज में इस खुबसूरत रोज नमक पारे को बनाईए और अपने एक्स्पीरियंस मेरे साथ जरूर सेर कीजिए अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, सेर कीजिए और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ थांक्स पॉर वाचिंग